नमस्कार प्यारे साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Youtube चैनल में। और जैसा कि आपको पता है, आपका डीएलएड तृतीय सेमेस्टर मैथ के अंतर्गत आपका जो चैप्टर चल रहा है फोर, और जिसमें आपके अभ्यास प्रश्न अभी कराए जा रहे हैं, जिसमें हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों को देख रहे हैं। तो देखिए, आज हम क्वेश्चन चार से स्टार्ट करेंगे, इससे पहले के क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं। तो देखिए, क्वेश्चन नंबर चार में क्या कहा हुआ है कि दो सौ रुपये मूलधन है, दस परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर से लगा रहा है, दो वर्ष का पूछ रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो इसके लिए आप पहले मिश्रधन निकाल लीजिए, और मिश्रधन निकालने के बाद आप क्या निकाल लेंगे, ब्याज निकाल लेंगे, क्योंकि मिश्रधन में से आप अगर मूलधन घटा देंगे तो आपका ब्याज निकल जाएगा। ठीक है, तो <clears throat> आसानी से आप इसे कर सकते हैं। तो मिश्रधन का सूत्र क्या होता है, ए बराबर पी कोष्टक में वन प्लस आर बट्टा हंड्रेड पे पावर की समय की पावर इस पर होती है, से इसे हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, इसे हम इससे सॉल्व करेंगे, रख देंगे इसमें। तो मूलधन हमारे पास कितना दिया हुआ है, दो सौ रुपये दिया हुआ है, और वन प्लस दर हमें दस परसेंट दी हुई है, बट्टे में सौ रखेंगे, और समय की पावर दो दी हुई है। देखिए दस से इसे काटेंगे एक जीरो कट जाएगा, दस एकन दस और एक ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह बट्टे दस हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दो सौ इंटू में ग्यारह बट्टे दस एक बार लिखेंगे, एक बार फिर लिखेंगे, क्योंकि इस पर समय की पावर दो चढ़ी हुई है, ये देख रहे हैं ना आप, इसलिए। तो एक जीरो से एक जीरो गया, दूसरे जीरो से दूसरे जीरो गया, और 121 का जो आपका स्क्वायर होता है, मतलब 11 का स्क्वायर होता है 121 इंटू हम दो से मल्टीपल करेंगे। तो आप अगर इसमें जब दो से मल्टीपल करेंगे तो 121 का दोगुना कितना हो जाएगा, 242। तो 242 इसका आंसर आपका हो जाना चाहिए। 242 कहाँ दिया हुआ है अभी, हाँ 242 हमारा ये मिश्रधन निकल के आया। अभी हमको निकालना चक्रवृद्धि ब्याज। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे तो आपका क्या होता है, मिश्रधन में से आपका मूलधन घट जाता है, मिश्रधन में से मूलधन। तो मिश्रधन आपको कितना आ गया था आपका, तो चार सौ कितना आ गया था आपका, दो सौ बयालीस रुपये आ गया था। माइनस का इसमें से दो सौ घटा देंगे, क्योंकि दो सौ मूलधन हमारा, तो दो सौ घटा देंगे तो कितना बचेगा हमारा, ये फोर्टी टू रुपया। तो फोर्टी टू रुपये आपका हो जाएगा, यानी बयालीस रुपये आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर देख सकते हैं द आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर द आपका आंसर ये सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या कहा हुआ है, तो आप देख सकते हैं कोई धन है, दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए लिया जाता है, यदि ब्याज छमाही देय होगा तो बताइए छमाही की दर क्या होगी। तो आपसे ये पूछ रहा है कि छमाही की दर बताइए क्या होगी, कोई धन को हमने लिया हुआ है तो छमाही की दर क्या होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ जो वार्षिक दर है, वार्षिक दर दस परसेंट दी हुई है, बट अगर छमाही की बात करेंगे तो एक साल में दो छमाहियाँ होती हैं। अब दो छमाहियाँ होती हैं तो हमें दो भाग में बांटना है, तो दर को हमें दो भाग में बांटना है, दो से हम भाग दे देंगे इसमें, तो हमारा कितना रहेगा पाँच परसेंट। तो पाँच परसेंट आपकी क्या निकल जाएगी, दर निकल जाएगी। तो यही आपका सॉल्यूशन हो जाएगा पाँच परसेंट। तो ऑप्शन नंबर स आपका सही होगा।
क्वेश्चन नंबर छः देखिए, क्वेश्चन नंबर छः में कहा हुआ है कोई धन सोलह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए लिया जाता है, यदि ब्याज तिमाही दे होगा तो बताइए तिमाही की दर कितनी होगी। तो हमने कहा था जब तिमाही की बात करेगा तो तिमाहियाँ एक साल में कितनी होती हैं, तिमाहियाँ एक साल में होती हैं चार, तो चार होती हैं। अगर वार्षिक दर हमको सोलह परसेंट दी हुई है तो हम इसे किसके चौथे भाग में बांट देंगे, तो चार का भाग देंगे तो कितना आएगा चार परसेंट। तो चार वर्ष तिमाही दे, तिमाही दे निकल जाएगा, चार परसेंट की जो दर होगी वो तिमाही दे निकल जाएगी। तो बस चार परसेंट वाले आंसर लगा दीजिए, आपका हो जाएगा आंसर नंबर अ हो जाएगा आपका, ठीक है। तो चार परसेंट की आपकी दर निकल जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात, यहाँ पर आप सभी के आंसर देख सकते हैं। तो छः का ए आया हुआ है आपका, बता दिया था मैंने अभी आपको। सात देखिए, दो सौ रुपये हैं, चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से आपको दिए जा रहे हैं, दो वर्ष के लिए दिए गए हैं। यदि ब्याज तिमाही दे होगा तो समय बताइए। अगर ब्याज तिमाही दे चलेगा तो समय बताइए। तो एक साल में आप समझते हो कितनी तिमाहियाँ होती हैं, एक दो तीन और चार तिमाहियाँ होती हैं। समय दिया है दो वर्ष, दो वर्ष दिया हुआ है, दो वर्ष आप देख सकते हैं कि दो वर्ष को हमको क्या करना है, यहाँ तीन चार तिमाहियाँ हमें दिखाई दे रही हैं और तिमाही के दर पर लगाना है हमको। तो आप ये बताइए कि दो वर्ष में कितनी तिमाहियाँ होंगी, एक वर्ष में कितनी तिमाहियाँ होती हैं, तो एक वर्ष में होती हैं चार तिमाहियाँ, तो दो वर्ष में कितनी हो जाएंगी, तो आठ तिमाहियाँ हो जाएंगी। तो इसमें आप किससे मल्टीपल करोगे कि ये आठ बन जाए दो, तो इसमें किससे मल्टीपल करोगे बताइए, चार से मल्टीपल करोगे ना, तो चार से जब मल्टीपल करोगे तो ये तिमाहियाँ कितनी हो जाएंगी आपकी, आठ हो जाएंगी। तो दो साल में तिमाहियाँ कितनी होती हैं, आठ होती हैं। तो इसमें आप चार से मल्टीपल कर दीजिए तो आठ तिमाहियाँ निकल जाएंगी आपकी, ये आठ तिमाहियाँ निकल जाएंगी दो वर्ष के अंदर। आप ये जानते हो कि एक वर्ष में आपकी चार तिमाहियाँ होती हैं, तिमाही का मतलब हो गया तीन तीन महीने, ठीक है। तो एक एक साल में कितने महीने होते हैं आप जानते ही हो, आपके जो एक साल में महीने होते हैं वो बारह होते हैं, और बारह को हम तीन तीन के भाग में बांटेंगे तो कितने भाग में बट जाएगा, चार भाग में बट जाएगा, क्योंकि तीन दूनी छः, तीन चौक नौ, तीन चौक बारह, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका आंसर निकाल पाएंगे सेवन का। क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए, बहुत ही ईजी है। मूलधन आपका क्या है कि दस परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष के लिए मिश्रधन एक सौ इक्कीस रुपये हो जाता है। तो कह रहा है किस मूलधन का दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष का मिश्रधन एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पे आपसे मूलधन की बात कर रहा है और मिश्रधन कह रहा है कि मिश्रधन जो है वो आपका एक सौ इक्कीस रुपये है। तो हमें यहाँ से मूलधन निकाल सकते हैं कि हमारे सब कुछ दिया हुआ है। तो आप जानते हो सूत्र क्या होता है, ए बराबर पी कोष्टक में वन प्लस आर बट्टे हंड्रेड पे पावर समय की, ठीक है, ये आपका सूत्र होता है। तो आप इसे रख दीजिए। देखिए आपको एक सौ इक्कीस रुपये दिया हुआ है मिश्रधन, तो एक सौ इक्कीस रुपये मिश्रधन दिया हुआ है, मूलधन हमसे पूछा हुआ है। अब यहाँ देखेंगे तो वन प्लस और दर हमें दस परसेंट दी हुई है, दस बट्टे सौ, और समय की पावर कितनी चढ़ाएंगे, दो चढ़ा देंगे।
ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इससे ये एक जीरो कट जाएगा और दस एकन दस और एक ग्यारह, ग्यारह बट्टे कितना हो जाएगा दस, तो ग्यारह बट्टे हो जाएगा कितना दस। तो अब हम यहीं पे लिख लेंगे, तो यहाँ हमारा एक सौ इक्कीस दिया हुआ है, बराबर में हमारा पी इंटू में ग्यारह बट्टे दस और ग्यारह बट्टे दस। ठीक है, अब पी निकालना है तो दोनों सब चीज़ें उधर की साइड पे भेज दो, तो एक सौ इक्कीस इंटू में ये दस भाग दे रहा था, ऊपर जाके गुणा करने लगेगा, और जो इक्कीस ग्यारह ग्यारह भाग दे रहा था, गुणा गुणा कर रहा था, ऊपर नीचे भाग देगा, तो ग्यारह से से काटेंगे ग्यारह बार कट जाएगा, और ग्यारह से से काटेंगे तो सब टोटल कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा सौ। तो पी बराबर हो जाएगा आपका हंड्रेड रुपीज़, पी बराबर आपका हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कौन सा है हंड्रेड रुपीज़, ये रहा आपका, no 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 sorry, hundred rupees ये रहा आपका ए, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके आज चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज टोटल ही आपका ख़त्म हो चुका है। ठीक है, तो अगले video के लिए आप प्रतीक्षा करिए और अच्छे से अपनी तैयारी करते रहिए। आपको अगले video कल से मिल जाएंगे। कल से आपका जो बैंकिंग के question हैं उनको मैं करा दूंगा यहाँ पे। ठीक है, सभी आपको उसमें थोड़ा रट्टा मारना है, याद करना है। ठीक है, तो उसमें कैसे अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं, ये फलाना ढमका, कैसे रुपए डिपॉजिट करते हैं, ये सब कुछ उसमें दिया गया है, तो वो मैं आपको करा दूंगा। तो video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। video अच्छा लगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आपसे विदा लेंगे। Thank you.